हेलो दोस्तों, ये घर का नक्शा आपको ज़रूर पसंद आएगा। कम जगह में तीन बेडरूम का घर का नक्शा हमारा है, जिसकी आपको साइज़ मिलती है बाईस फीट बाई बयालीस फीट का। ये हमारा वास्तु के अनुसार ईस्ट फेसिंग या ईस्ट फेस यानी पश्चिमी मुखी घर का नक्शा है तीन बेडरूम का। कम जगह में किस तो किस तरीके से हमने इस प्लान को डिज़ाइन किया है। इसका जो टोटल एरिया है दोस्तों, ये आपको मिलता है। इस प्लान का जो टोटल एरिया है, ये है 924 स्क्वायर फीट है। तो 924 स्क्वायर फीट में यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन बेडरूम यहाँ पर आपको मिलता है। पीछे हमारा दो बेडरूम है, हमारा एक फ्रंट में यहाँ पर गेस्ट रूम मिलता है काफ़ी बड़े स्पेस में। उसके साथ साथ यहाँ पर आपका सीटिंग हॉल है काफ़ी बड़े स्पेस में, यहाँ पर आप अपना सीटिंग कर सकते हैं, सोफ़ा वगैरह लगा सकते हैं सीटिंग के लिए। और यहीं पर ही हमारा डाइनिंग एरिया है, इसके सामने यहाँ पर हमको किचन देखने को मिलता है। और फ्रंट में यहाँ पर हमने अटैच टॉयलेट एंड बाथरूम रखा है। तो किस तरीके से हमने ओनली 924 स्क्वायर फीट में बेहतरीन सा तीन बेडरूम का house plan design किया है। तो चलते हैं दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट की जान लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, ये हमारा ईस्ट फेसिंग का प्लान है। फ्रंट से हमको ईस्ट फेस मिलता है, साउथ फेस, नॉर्थ और बैक साइड की तरफ वेस्ट फेस है। और इसमें इस प्लान में जितनी भी हमको वॉल मिलती है, यानी इसमें हमारी जितनी भी वॉल है, वो चाहे इनर वॉल हो या आउटर वॉल, इसमें हमने सारी पाँच इंच की वॉल रखी है। यहाँ पर दोस्तों आप आउटर वॉल यानी ये ये वाली आपकी आउटर वॉल है, ये आप अपनी इच्छा अनुसार नाइन इंच की भी रख सकते हैं और जो आप अपनी इनर वॉल रखें वो फाइव इंच की रखें। तो आप अपने इच्छा अनुसार आउटर वॉल नाइन इंच की रख सकते हैं, बट यहाँ पर हमने सारी वॉल पाँच इंच की ली है। अब हम आपको इस प्लान के बारे में समझा देते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाली तमाम अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमने अपना कॉलम भी मेंशन कर दिया है कि हमारा इसमें कितना कॉलम है, कहाँ कहाँ पे हमारा कॉलम आएगा, जिससे अगर आपका भी कुछ इस तरीके से 22 फीट बाई 42 फीट का हाउस का प्लॉट होगा तो आप भी इस तरीके से अपना बेहतरीन सा घर का नक्शा डिज़ाइन कर सकते हैं। अब हम आपको दोस्तों इस प्लान के बारे में समझा देते हैं कि किस तरीके से हमने इस प्लान को डिज़ाइन किया है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने दो स्टेप दिया है, यहाँ से हम अप होकर के पहुँचते हैं अपने वरांदा वाली जगह पर। तो यहाँ पर आपको एक छोटा सा वरांदा एरिया मिलता है nine feet nine inch by four feet six inch में यहाँ पर आपको वरांदा एरिया मिलता है। फिर इसी वरांदा एरिया से दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको मेन गेट मिलता है फोर फीट का, यहाँ पर आपका मेन गेट है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले फाइव फीट की गैलरी मिलती है, यहाँ पर आपकी आपको फाइव फीट की गैलरी मिलती है। और इसी वरांदा एरिया से दोस्तों यहाँ पर आपको एक और डोर मिलता है। तो यहाँ पर हमारा क्या है, यहाँ पर हमने बेडरूम रखा है। तो इस वाले बेडरूम को हम एज अ गेस्ट रूम के पर्पज़ से हमने ये वाले बेडरूम को रखा है, क्योंकि दोस्तों इस बेडरूम में, में हमने डबल डोर दिया है, एक तो अपने वरांदा वाली जगह से दिया है और एक अपने Staircase वाली जगह से देख सकते हैं ये एक, एक डोर हमने दिया है ताकि इस वाले हम बेडरूम को एज अ गेस्ट रूम के पर्पज़ से यूज़ कर सकें। तो इसकी आपको जो साइज़ मिलती है तेरह फीट बाई तेरह फीट में ये वाला आपका बेडरूम मिलता है काफ़ी बड़े स्पेस में।
और यहाँ पर आपको डबल विंडो भी बेडरूम के लिए मिल जाती है ताकि हमारे इस वाले बेडरूम का अच्छा सा वेंटिलेशन होता रहे। फिर इसी गैलरी में यहाँ पर दोस्तों आपको एक और डोर मिलता है। यहाँ पर हमारा क्या अटैच टॉयलेट एंड बाथरूम है। तो इसके साइज़ की बात करते हैं तो four feet by eight feet में यहाँ पर हमने अटैच अपना टॉयलेट एंड बाथरूम रखा है सारे मेंबर के यूज़ के लिए। और यहाँ पर हमने एक वेंटिलेशन के लिए विंडो भी दे दी है ताकि हमारे इस वॉशरूम का भी वेंटिलेशन होता रहे। फिर दोस्तों इस गैलरी से हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर हमारा सीटिंग हॉल मिलता है। Sitting hall plus dining area यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। काफ़ी बड़े स्पेस में यहाँ पर हमारा सीटिंग हॉल है, देख सकते हैं। इसके साइज़ की बात करते हैं तो थर्टीन फीट हमको ये वाली साइज़ मिलती है और फोर्टीन फीट सिक्स इंच हमको ये इसकी लेंथ मिलती है। यहाँ पर दोस्तों आप सीटिंग के साथ साथ अपना डाइनिंग एरिया भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपना सोफ़ा वगैरह लगा सकते हैं सीटिंग के लिए और यहाँ पर आप अपना डाइनिंग एरिया भी कर सकते हैं। उसके बाद फिर दोस्तों इसी सीटिंग हॉल में यहाँ से हमने स्टे डिज़ाइन किए, देख सकते हैं। यहाँ से हम चढ़ते हैं अपनी सीढ़ी पे और यहाँ पर हमको लैंडिंग मिलती है। फिर उसके बाद दोस्तों इधर से यानी ये हमको इस लैंडिंग से सीढ़ी की हमको दूसरी फ़्लाइट मिलती है जिससे होते हुए पहुँच जाते हैं हम अपने छत पर। तो दोस्तों ये जो हमने स्टेयर Stair डिज़ाइन की है seven feet by twelve feet में हमने यू शेप में स्टैंड Stair डिज़ाइन की है और इसमें हमने जो राइज़र और ट्रेड लिया है, यानी सीढ़ी में जो हमारा राइज़र और ट्रेड होता है, सात इंच का राइज़र हमने रखा है और दस इंच के ट्रेड के साथ हमने यू शेप वाली सीढ़ी बनाई है। उसके बाद दोस्तों इसी डाइनिंग एरिया के सामने यहाँ पर आपको किचन देखने को मिल जाता है। इसके साइज़ की बात करते हैं तो seven feet by eight feet में यहाँ पर आपको किचन देखने को मिल जाता है और किचन के वेंटिलेशन के लिए आपको विंडो मिल जाती है और इस हाल के भी वेंटिलेशन के लिए आपको नॉर्थ फेस की तरफ़ विंडो भी मिल जाती है बड़ी सी। उसके बाद फिर दोस्तों इसी डाइनिंग एरिया से हम और आगे बढ़ते हैं तो पीछे यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, पीछे आपको दो बेडरूम मिलता है। तो सबसे पहले अगर हम इस वाले बेडरूम की बात करते हैं तो इससे हम आगे बढ़ते हैं, आते हैं हम अपने इस वाले बेडरूम में। तो इस बेडरूम की जो आपको साइज़ मिलती है eleven feet by thirteen feet में काफ़ी बड़े स्पेस में ये वाला आपको बेडरूम मिलता है और इसमें भी आपको डबल विंडो भी वेंटिलेशन के लिए देखने को मिल जाती है। उसके बाद फिर दोस्तों लास्ट बेडरूम यहाँ पर अगर हम इस वाले बेडरूम की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको थर्ड बेडरूम मिलता है। इसके साइज़ की बात करते हैं तो नाइन फीट नाइन इंच हमको सामने वाली साइज़ मिलती है, थर्टीन फीट आपको इसकी लेंथ तो मिलती है और इसमें हमने एक विंडो भी रखी है वेंटिलेशन के लिए ताकि इस वाले बेडरूम बेडरूम का भी हमारा अच्छा सा वेंटिलेशन होता रहे। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से हमारा बेहतरीन सा ओनली देख सकते हैं नौ सौ चौबीस स्क्वायर फीट में। नौ सौ चौबीस स्क्वायर फीट में तीन बेडरूम यानी थ्री बी एच के का बेहतरीन सा यह house plan था। वास्तु के अनुसार ईस्ट फेसिंग का हमने यह house plan design किया था। तो फ्रेंड ये प्लान आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो कॉलम बनाया है अपना, ये सारा हमारा nine inch by nine inch का सारा कॉलम यहाँ पर हमको देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये प्लान आपको कैसा लगा तीन बेडरूम का प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और अगर ये प्लान आपको अच्छा लगा तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों से भी शेयर करना ना भूलें। और दोस्तों अगर आपका भी कोई प्लान हमसे बनवाना चाहे तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड ये प्लान आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या आप हमारे चैनल पर नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाली तमाम अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। Thanks for watching.